पंच केदारों में से तुदिया केदार मदमिश्वर धाम के एक अपार्ट बंध हो चुके हैं आज मदमिश्वर भगवान की डोली रांसी गाउं में पहुँचने वाली है तो इसलिए गाउं के सारे लोग डोली का श्वागत करने के लिए एकठा हो रखे हैं आज मदमिश्वर भगवान की डोली रांसी गाउं के राकिश्वरी मंदिर में रातर निवास के लिए रहेगी तो इस समय देख सकते हैं कि गाजे बाजे के साथ डोली का श्वागत करने के लिए सारे गाउं वाले एक अर्थित हो गए हैं तो कर लेते हैं एक नए दिन की सुरुआत नमस्कार मैं हूँ पमियाग गरवाल और स्वागत है आपका मेरे एक नए व्लोग में अभी देख सकते हैं बाबा मदमिश्वर भगवान की डोली रासी गाउं में पहुंच गई है और गाउं के रास्ते से होते हुए मनमिश्वर भगवान की डोली मातारा किश्वरी मंदिर के रांगण में पहुंचने वाली है कुछी पलों में वहाँ पार भगवान मनमिश्वर की डोली की फुजा की जाएगी और उसके बाद डोली को मारा किश्वरी मंदिर में रखा जाएगा कर तो पर शाल लो जारा है जो कर दो कर दो कि दो कर दो कि दो कि उाँ जो कि प्राइब जो कर दो करें रहां हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है कर दो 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 झाल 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 आए यूटूबर के भीवरों को بتाना चाता हूं कि बाबा मनमेश्वर भगवान की डोली का पड़ाओ भी उसी प्रकार होता है जिस प्रकार के दारनात की डोली का पड़ाओ होता है तो आज भगवान मनमिश्वर की डूली का जो पड़ाओ है वो रांसी गाओं में राकिश्वरी मंदिर में होता है और कल मन्शोना गाओं में होगा और परसों भगवान की डूली अपने गद्धी अस्थल ओमकारिश्वर मंदिर उखी मट में होगा जहां पर एक भब्यमिला लगाया जाता है जिसे मदमिश्वर मेरे के नाम से जाना जाता है जाना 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 जाता है झाल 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 पुरे मंदिर की परक्रिमा करने के बाद अब भगवान मन में शुर्ब की डोली को मंदिर में रखा जाएगा और रातर निवास आज माता राकिश्वरी मंदिर में ही किया जाएगा झाल झाल झाल